तो किस तरीके से आप एक सिंपल सी मोबाइल ऐप क्रिएट कर कर अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, अगर आप chatgpt या DeepSeek के माध्यम से मोबाइल ऐप क्रिएट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर कुछ स्टेप्स को कंप्लीट करना है। तो सबसे पहले आपको DeepSeek और chatgpt के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है। मैं यहाँ पर आपको दोनों से ही मोबाइल ऐप क्रिएट करना बताऊंगा और मैं आपको यहाँ पर ये बताऊंगा कि बेस्ट ऐप आप किस ए आई टूल के माध्यम से क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको chatgpt या DeepSeek के ऊपर आना है और अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। और अकाउंट क्रिएट कैसे करते हैं ऑलरेडी मैं आपको अपनी प्रीवियस वीडियोस के अंदर बता चुका हूँ। आपको हमारी प्रीवियस वीडियोस को देख लेना है, कैसे DeepSeek और chatgpt का अकाउंट क्रिएट करते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। जैसे आप DeepSeek या chatgpt के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लें, उसके बाद आपको इसके होम पेज के ऊपर आना है, स्टार्ट now इसके ऊपर क्लिक कर देना। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। सेम इसी तरीके से आपके सामने chatgpt के सामने उसका होम पेज आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर अपनी प्रॉम्प्ट टाइप करना है, जो कि ऑलरेडी मैंने यहाँ पर क्रिएट कर रखा है। तो यहाँ से मैं अपने प्रॉम्प्ट को कॉपी करूँगा, यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा एंड यहाँ पर भी कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा। एंड प्रॉम्प्ट के अंदर मैंने लिखा है I need to create a calculator. Basically मैं आपको यहाँ पर एक सिंपल सा कैलकुलेटर बनाकर दिखाऊंगा। सेम इसी से आइडिया लेकर आप यहाँ पर किसी भी टाइप की ऐप क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिखा है I need to create a calculator that perform basic to advance arithmetic operation, also add display to show results, give me a mobile responsive H T M L, C S S and JavaScript codes. उसके बाद आपको यहाँ पर इस लाइन को ऐड करना है जो कि मैंने यहाँ पर किया है, remember I need each code separately, ताकि मुझे यहाँ पर H T M L, C S S and Java के कोड्स यहाँ पर सेपरेटली मिल जाएं और मैं अपनी ऐप को ईजिली क्रिएट कर लूँ। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर प्रॉम्प्ट को टाइप करना है और प्रॉम्प्ट आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। तो मेक श्योर आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें ताकि आपको वहाँ पर सारी वेबसाइट्स और प्रॉम्प्ट वगैरह मिल जाए। जैसे ही आप यहाँ पर अपने प्रॉम्प्ट को टाइप करते हैं उसके बाद आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको सेंड इसके ऊपर क्लिक कर देना। सेम इसी तरीके से मैं यहाँ पर आऊँगा एंड यहाँ पर मैं सेंड इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। अब यहाँ पर DeepSeek और chatgpt ने वर्क करना स्टार्ट कर दिया है एंड यहाँ पर आपके कोड्स बनने स्टार्ट हो जाएंगे। ओके, तो यहाँ पर हमारे कोड्स बनने स्टार्ट हो गए हैं। जब तक हमारे कोड्स यहाँ पर बन रहे हैं उसके बाद मुझे यहाँ पर इस वेबसाइट के ऊपर जाना है जिसका नाम है कोड पैन डॉट आई ओ। तो मैं गूगल के ऊपर जाऊँगा एंड यहाँ पर मैं टाइप कर दूंगा code pen dot I O. Code pen dot I O basically एक वेबसाइट है जिसके माध्यम से हम यहाँ पर यह पता लगा सकते हैं कि जो कोड्स हमने यहाँ पर क्रिएट किए हैं, कोड्स यहाँ पर वर्क कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो कोड की सत्यापना को चेक करने के लिए हम यहाँ पर इस वेबसाइट का यूज़ करने वाले हैं।
तो सिंपली आपको इस वेबसाइट के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। और अकाउंट क्रिएट करना कोई बड़ी बात नहीं है, बेसिक इन्फॉर्मेशन को फिल करना है और आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। मैं अगेन DeepSeek के ऊपर जाऊँगा और चेक करूँगा कोड्स मेरे यहाँ पर क्रिएट हुए हैं या नहीं हुए हैं। तो DeepSeek ने हमें यहाँ पर H T M L, C S S and Java का कोड बना कर दे दिया है। अब मैं यहाँ पर चेक करने वाला हूँ कोड मेरे वर्क कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ से मैं एच टी एम एल का कोड को कॉपी करूँगा। अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा, गो मेक वन इसके ऊपर क्लिक करूँगा। तो यहाँ पर आपको H T M L, C S S और जी एस के सेपरेट सेपरेट कोड डालने के ऑप्शन मिल जाते हैं। तो पहले मैं एच टी एम एल के ऊपर आऊँगा एंड यहाँ पर मैं अपना एच टी एम एल का कोड कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। अगेन DeepSeek के ऊपर जाएंगे, यहाँ से मैं सी एस एस के कोड को कॉपी करूँगा। तो यहाँ से मैंने सी एस एस के कोड को कॉपी कर लिया है। अगेन यहाँ पर आएंगे, सी एस एस के अंदर हम सी एस एस के कोड को कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे। अगेन मैं DeepSeek के ऊपर जाऊँगा एंड यहाँ से मैं जी एस के कोड को कॉपी करूँगा। अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा एंड मैं जी एस के अंदर इस कोड को कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा। तो यहाँ पर हमारा रिजल्ट इस प्रकार से बन के रेडी हो गया है। पर आप यहाँ पर देख सकते हैं कैलकुलेटर यहाँ पर अधूरा बना है, इसके अंदर डिस्प्ले शो करने का कोई भी ऑप्शन नजर आ रहा है। जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर कुछ भी कैलकुलेशन करता हूँ तो कैलकुलेशन कहाँ पर हो रही है मुझे यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही है। मीन्स यहाँ पर मेरे DeepSeek ने अधूरे कोड्स क्रिएट किए हैं और मेरी ऐप भी यहाँ पर ढंग से क्रिएट नहीं हुई है। अब मैं यहाँ पर chatgpt के रिजल्ट्स को चेक करूँगा और देखूँगा कि वहाँ पर कोड अच्छे बने हैं या नहीं बने हैं, क्या कोड्स अच्छे से वर्क कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वही मुझे चेक करना है। तो इसके लिए मैं जाऊँगा chatgpt के ऊपर, यहाँ से मैं H T M L code को कॉपी करने वाला हूँ। अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा एंड एच टी एम एल के अंदर एच टी एम एल के कोड को कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा। अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा, यहाँ से मैं इसके सी एस एस के कोड को कॉपी करने वाला हूँ। अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा एंड सी एस एस के अंदर सी एस एस के कोड को कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा। एंड अगेन मैं यहाँ पर जाने वाला हूँ, यहाँ से मैं इसके जी एस के कोड को कॉपी करूँगा। तो यहाँ से मैं इस कोड को कॉपी किया है एंड इसको मैं जी एस के अंदर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा। अब मुझे चेक करना है कि मेरा जो कैलकुलेटर वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले का ऑप्शन नज़र आ रहा है। जैसे यहाँ पर मैं एट टाइप करता हूँ तो यहाँ पर एट नज़र आता है, माइनस सिक्स, तो यहाँ पर ये मुझे रिजल्ट भी दे रहा है। देखो दो रिजल्ट दिया है। सपोज करो मैं यहाँ पर मल्टीप्लाई करता हूँ तो नाइन, तो पहले इसको मैं थोड़ा डिलीट कर देता हूँ, नाइन इंटू एट एंड यहाँ पर मैं बराबर लगाऊंगा तो सेवेंटी टू, तो रिजल्ट्स भी यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो chatgpt ने DeepSeek की तुलना में बेस्ट कोड क्रिएट किए हैं। तो chatgpt के माध्यम से मैं यहाँ पर अपनी ऐप बनाने वाला हूँ क्योंकि इसके कोड्स यहाँ पर DeepSeek की तुलना में काफ़ी अच्छे हैं। ओके, तो मैं अगेन यहाँ पर आऊँगा, यहाँ से मुझे अपने कोड्स को कॉपी करना है और इसको मुझे फोल्डर्स के अंदर सेव करना है। तो उसके लिए मुझे जाना है अपने कंप्यूटर के डेस्कटॉप के ऊपर, राइट क्लिक करना है, न्यू इसके ऊपर क्लिक करना है, फोल्डर इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर अपने फोल्डर का नेम डाल देना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर डाल दूंगा कैलकुलेटर।
ओके, अब आपको अपने फोल्डर को ओपन करना है, राइट क्लिक करना है, न्यू इसके ऊपर क्लिक करना है, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको अपने टेक्स्ट डॉक्यूमेंट मीन्स नोटपैड को ओपन कर लेना है। अगेन आपको जाना है chatgpt के ऊपर, यहाँ से आपको H T M L code को कॉपी करना है, नोटपैड को ओपन करना है, कोड को कॉपी एंड पेस्ट करना है, फाइल इसके ऊपर क्लिक करना है, सेव एज इसके ऊपर क्लिक करना है। अगेन यहाँ पर आना है, यहाँ से आपको इसको कॉपी कर लेना है index dot H T M L को। अगेन यहाँ पर आना है, कॉपी एंड पेस्ट करना है, सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको बॉटम में जाना है, यहाँ से आपको सी एस एस कोड को कॉपी करना है, अगेन नोटपैड को ओपन करना है, यहाँ पर आपको इस कोड से रिप्लेस कर देना है, फाइल इसके ऊपर क्लिक करना है, सेव एज इसके ऊपर क्लिक करना है, अगेन इसके ऊपर क्लिक करना है, यहाँ से आपको style dot C S S इसको कॉपी कर लेना है एंड इसके ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको इसको इससे रिप्लेस करना है, सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अगेन आपको अपने chatgpt को ओपन करना है, यहाँ से आपको जी एस कोड को कॉपी कर लेना है, अगेन नोटपैड को ओपन करना है, यहाँ पर कोड को कॉपी एंड पेस्ट करना है, यहाँ से आपको स्क्रिप्ट डॉट जी एस इसको कॉपी कर लेना है, अगेन यहाँ पर आना है, फाइल इसके ऊपर क्लिक करना है, सेव एस इसके ऊपर क्लिक करना है, कॉपी एंड पेस्ट करना है, सेव इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आपको इसको क्लोज कर देना है। अगेन आपको यहाँ पर आना है, यहाँ से आपको टेक्स्ट डॉक्यूमेंट इसको डिलीट कर देना है। तो यहाँ पर आपने अपने तीनों code, H T M L वाला कोड, जावास्क्रिप्ट वाला कोड और सी एस कोड को यहाँ पर सेव कर दिया है। अब आपको चेक करना है क्या मेरी वेबसाइट या मेरी ऐप यहाँ पर वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। तो इसको मैं यहाँ पर डबल क्लिक करूँगा एंड यहाँ पर मेरा रिजल्ट इस प्रकार से ओपन हो चुका है और मेरा कैलकुलेटर यहाँ पर बन चुका है। देख सकते हैं यहाँ पर मेरा कैलकुलेटर बन चुका है और इस प्रकार से रिजल्ट भी शो कर रहा है, मीन्स वर्किंग कैलकुलेटर मेरा यहाँ पर बन चुका है। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे इसको अब मुझे इस फोल्डर को यहाँ पर जिप फाइल में चेंज करना है। तो उसके लिए मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, राइट क्लिक करूँगा, then send to इसके ऊपर क्लिक करूँगा और कंप्रेस जिप फोल्डर इसमें इसको चेंज कर दूंगा। ठीक है, इसको मैं सेव कर लूँगा एंड यहाँ पर मैं इस प्रकार से इसको सेव कर लूँगा। अगेन आपको जाना है गूगल के ऊपर। अब आपको इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है जिसका नाम है टाइनी डॉट होस्ट। इसके ऊपर हम अपनी ऐप को होस्ट करने वाले हैं। तो सिंपली आपको इस वेबसाइट के ऊपर आना है, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसे ही आप इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे तो आपके सामने कुछ उस प्रकार का इंटरफेस आएगा एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा अपलोड फाइल का। तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, अपलोड फाइल इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से आपको अपने जिप फोल्डर को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको अपनी वेबसाइट का नेम डाल देना है और चेक करना है क्या इसका यू आर एल यहाँ पर अवेलेबल है या नहीं है। तो यहाँ पर मैंने ये नाम डाल दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर इसका यू आर एल भी चेक कर चुका हूँ। अब मुझे पब्लिश इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपकी वेबसाइट यहाँ पर होस्ट होनी स्टार्ट हो जाएगी और कुछ ही सेकंड्स में आपकी वेबसाइट यहाँ पर होस्ट हो जाएगी। अब आपको यहाँ से अपनी वेबसाइट के एड्रेस को कॉपी कर लेना है, इसको क्लोज कर देना है। अब आपको इस वेबसाइट के ऊपर आना है जिसका नाम है वेब इनटू ऐप।
वेब इनटू ऐप बेसिक एक वेबसाइट है जो आपकी होस्टिंग वेबसाइट को ऐप के अंदर चेंज कर देगी। तो सिंपली आपको इस वेबसाइट के ऊपर आना है, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसे ही आप इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे, आपको इसके होम पेज के ऊपर आना है, मेकर इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यहाँ पर आपको यू आर एल का ऑप्शन नजर आएगा। तो आपको यहाँ पर अपने यू आर एल को कॉपी एंड पेस्ट करना है, जो कि हमने यहाँ पर अपना यू आर एल क्रिएट किया था ना, इसको हम ऐसे कॉपी कर लेंगे एंड इसको हम यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे। यहाँ पर आपको अपनी ऐप का नेम रखना है, तो यहाँ पर मैं नाम रख देता हूँ कैलकुलेटर। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, नेक्स्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको कैनवा के माध्यम से अपनी ऐप के लिए आइकन क्रिएट करना है, जिसको आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, मेक ऐप इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपकी ऐप यहाँ पर बननी स्टार्ट हो जाएगी और कुछ ही सेकंड्स में आपकी ऐप की ए पी के यहाँ पर क्रिएट हो जाएगी, जिसको आपको डाउनलोड कर लेना है और इसी को आपको प्रमोट करना है। और मैक्सिमम लोगों को आपको अपनी ऐप को इंस्टॉल कर लेना है ताकि आपकी ऐप यहाँ पर आपके जो भी आपके कस्टमर्स हैं वो उसको यहाँ पर यूज़ कर पाए, या जिस बंदे को आप अपनी ऐप देना चाहते हैं वो आपकी ऐप को यूज़ कर पाए। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको अपनी ऐप क्रिएट कर लेना है। तो मेरी ऐप यहाँ पर क्या हो चुकी है, बनकर रेडी हो चुकी है। एंड यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन नजर आएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको इसके ए पी के वर्जन को डाउनलोड कर लेना है, जिसको आपको प्रमोट करना है। अब बात हम यहाँ पर करेंगे कि आप किस तरीके से अपनी ऐप को मोनेटाइज कर पाएंगे ताकि आप अपनी ऐप से अर्निंग स्टार्ट कर सकें। तो आप अपनी ऐप को मोनेटाइज करने के लिए गूगल admob का यूज़ कर सकते हैं। तो सिंपली आपको जाना है गूगल admob के ऊपर और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसा आप गूगल admob के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट हो जाता है, आपके सामने कुछ उस प्रकार इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर अपनी पेमेंट इन्फॉर्मेशन, प्रोफाइल वगैरह क्रिएट कर लेना है। उसके बाद आपको जाना है ऐप्स के ऊपर, यहाँ पर आपको ऐड ऐप का ऑप्शन नज़र आएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको अपनी ऐप जो हमने अभी क्रिएट की है उसको यहाँ पर ऐड कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पर अपनी ऐप को ऐड कर लेंगे तो आपकी ऐप यहाँ पर इस प्रकार से नजर आएगी, जैसे कि हमने यहाँ पर चार या पांच ऐप्स को ऐड कर रखा है, इस प्रकार से आपकी ऐप भी यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगी। अब आपको यहाँ पर अपनी ऐप को ओपन कर लेना है। अब आपको उसके लिए अपनी एड यूनिट क्रिएट करना है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर आना है, एड यूनिट इसके ऊपर क्लिक करना है, ऐड एड यूनिट इसके ऊपर क्लिक करना है। जिस टाइप की एड्स आप अपनी ऐप पे दिखाना चाहते हैं उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है और उसके कोड को जनरेट कर लेना है, जैसे कि हमने यहाँ पर कोड्स जनरेट कर रखे हैं।
अब आपको यहाँ से अपने कोड को कॉपी कर लेना है और उसको आपको अपनी ऐप के अंदर ऐड कर लेना है। तो ऐप के अंदर ऐड करने के लिए अगेन आपको जाना है chatgpt के ऊपर एंड यहाँ पर आपको प्रॉम्प्ट लिख देना है। जैसे कि आप यहाँ पर लिख सकते हैं I want to add my Google AdMob codes in my website या in my app, so please add in it. इस प्रकार से आपको यहाँ पर प्रॉम्प्ट लिख देना है। तो chatgpt यहाँ पर क्या करेगा, आपके AdMob के कोड के अनुसार आपके जो भी यहाँ पर कोड्स होंगे उसको ऑप्टिमाइज़ कर देगा। मीन्स आपका जहाँ पर कोड होगा उसके अंदर आपके एड यूनिट के कोड को ऐड कर देगा, ताकि आपकी ऐप के अंदर आपकी एड यूनिट आपके गूगल AdMob की एड्स भी दिखाई देनी स्टार्ट हो जाए। ओनली आपको यहाँ पर प्रॉम्प्ट लिखना है, ऑटोमेटिकली आपके कोड्स के अंदर आपके गूगल AdMob के कोड्स ऐड हो जाएंगे जो आपकी ऐप के अंदर एड्स दिखाने स्टार्ट हो जाएंगे। जैसे आप यहाँ पर अपने कोड्स को ऐड कर लें, उसके बाद आपको अगेन इस फोल्डर के ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको नेक्स्ट चेंज करना है। मीन्स यहाँ पर आपको index to H T M L वाला जो हमारा कोड था उसको आपको से प्लेस कर देना है। इतना ही काम आपको करना है। उसके बाद ओनली आपको यहाँ पर अपडेट करना है। जैसे आप यहाँ पर अपनी जो ऐप वगैरह उसको अपडेट करेंगे तो ऑटोमेटिकली जो आपकी ऐप यहाँ पर क्रिएट होगी उसके अंदर आपके एड्स वगैरह दिखने स्टार्ट हो जाएंगे एंड वहाँ से आप अपनी अर्निंग स्टार्ट कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पर तो इस तरीके से आप यहाँ पर DeepSeek या chatgpt का यूज़ कर कर अपनी मोबाइल ऐप क्रिएट कर सकते हैं। I hope आपको आज का मेथड समझ आया होगा कैसे आपको अपनी ऐप क्रिएट करना है, कैसे उसके अंदर अपने एड्स वगैरह ऐड करना है, वो भी आपको समझना हो गया। अब एक पार्ट यहाँ पर ये भी आता है कि आप अपनी ऐप के ऊपर ट्रैफिक कैसे लेके आएंगे। तो ट्रैफिक लाने के लिए आपको अपनी ऐप को फ्री ट्रैफिक सोर्सेज के ऊपर प्रमोट करना पड़ेगा। एंड हमारे चैनल के अंदर आपको बहुत सारे फ्री ट्रैफिक सोर्स की नॉलेज मिल जाएगी जिसके ऊपर आप अपनी ऐप को प्रमोट कर सकते हैं। तो सिंपली आपको हमारे चैनल पर जाना है, प्लेलिस्ट को चेक करना है, बहुत सारे फ्री ट्रैफिक सोर्स की नॉलेज आपको मिल जाएगी, आपको उनको देखना है, उसके ऊपर आपको अपनी ऐप को प्रमोट करना है, अपनी ऐप के मैक्सिमम इंस्टॉल्स को लेके आना है। जितने बंदे आपकी ऐप को यूज़ करेंगे उतनी आपकी यहाँ पर अर्निंग हो सकती है। I hope आपको आज का मेथड समझ आया होगा कैसे आपको अपनी ऐप क्रिएट करना है बिना कोडिंग के नॉलेज के, वो भी आपको समझना होगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के ऊपर कम से कम हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ ताकि इसी टाइप का औसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।